Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi official zone. This is Riddhi. और दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों का Gandhi Ji ki Nai Talim का डेली लेक्चर चल रहे हैं, जो कि आपका आज लेक्चर नंबर फाइव है। तो दोस्तों आज जो हमारा टॉपिक है वो आपका टॉपिक है experiential learning, यानी कि अनुभवजन्य अधिगम। इसके Meaning और कॉन्सेप्ट जो कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है वो आज आपकी वीडियो में क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो आज हम लोग देख लेंगे कि आखिरकार अनुभवजन्य अधिगम के अर्थ और उसकी अवधारणा के बारे में। इसकी पीडीएफ के लिए आप लोग मुझे टेलीग्राम चैनल पे फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अदरवाइज आप लोग टेलीग्राम चैनल पे मुझे riddhiofficialzone करके सर्च कर देंगे तो आप लोग मुझे वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। पीडीएफ आप लोगों को वहाँ पर प्रोवाइड हो जाएगी। बाकी के इससे पहले के जितने भी लेक्चर थे जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो अगर अभी अभी तक आप लोगों ने वो नहीं देखी है तो आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उसमें मैंने आप लोगों को गांधी जी यानी कि वर्क और work education के बारे में एक्सप्लेन किया है, टीचिंग लर्निंग मेथड के बारे में, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद Gandhi Ji ki Nai Talim के यानी कि उनके एजुकेशनल थॉट काफ़ी हद तक आते हैं और उनके फिलोसफिकल आइडियाज़ के बारे में मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। बेसिक एजुकेशन और आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यानी कि Gandhi Ji ki Nai Talim में नई तालीम का मतलब क्या है और आखिरकार उनके प्रिंसिपल क्या हैं। तो इससे पहले मैंने ये सारे टॉपिक आपके क्लियर कर दिए हैं दोस्तों। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो आपका है अनुभवजन्य अधिगम के बारे में। तो उससे पहले दोस्तों अगर आप लोगों ने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मुझे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। और इससे पहले मैं वीडियो स्टार्ट करूँ तो मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बता देती हूँ कि मैंने अपने चैनल पे ऑल सब्जेक्ट के एक ही वीडियो में मैंने क्या कर दिया है, आप लोगों के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं कि आप लोग सारे के सारे सब्जेक्ट के आप लोग वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लेंगे तो आपके पेपर में आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो अगर अभी तक आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक ले लीजिएगा और वहाँ पे आप लोग वीडियोस देख सकते हैं। तो आज हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि आखिरकार experiential learning होता क्या है। तो दोस्तों experiential learning यानी कि अनुभवात्मक शिक्षा आप लोग बोल सकते हैं कि वो सीखने की एक प्रक्रिया होती है जहाँ पे आप लोगों के स्किल को और नॉलेज का आप लोग उपयोग सही तरीके से किया जा सकता है, यानी कि आप लोग एक मीनिंगफुल वे बोल सकते हैं। Experiential learning वो प्रोसेस होता है जहाँ पे स्किल और नॉलेज का मीनिंगफुल वे का मतलब यानी कि सही तरीके से उसका यूज़ किया जाता है। उसके बाद experiential learning का आप लोगों का यहाँ पे डेफिनेशन है कि experiential learning is a method of educating through first hand experience, यानी कि अनुभवात्मक सीखने के पहले हाथ अनुभव के माध्यम से शिक्षित करने की एक विधि है। Experiential learning आप लोग ये बोल सकते हैं कि शिक्षा की वो विधि होती है जो कि सबसे पहले आप लोग अपने हाथों के द्वारा एक्सपीरियंस कर सकते हैं। Skill, knowledge and experience are acquired outside of the traditional academic classroom setting and may include internship, studies abroad, field trips, field research and service learning project. यानी इसमें ये बोला गया है कि आप लोगों के जो भी एक्सपीरियंस है, ये एक्सपीरियंस नहीं सिर्फ आप लोग बुक से ले सकते हैं, आप लोगों की जितनी भी स्किल है या फिर आपके जितने भी ज्ञान बोल सकते हैं और आपका अनुभव, ये आप लोग क्या कर सकते हैं, इन सबको आप लोग ट्रेडिशनली बाहर से भी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप किसी इंटर्नशिप के द्वारा आप लोग कुछ सीख सकते हैं, आप लोग विदेश में जाकर अगर अपना अध्ययन करेंगे, इससे भी आप लोगों का क्या होगा, अनुभव, अनुभवात्मक शिक्षा होगी, जिसमें आपको नाम से ही पता चल रहा है दोस्तों, Experiential learning, जो आप लोग खुद अनुभव करेंगे वो शिक्षा, कि आपने आखिरकार वो चीज़ क्या सीखी है। तो आप लोग इसके द्वारा कर सकते हैं कि आप लोग इसे फील्ड रिसर्च में और सर्विस लर्निंग प्रोजेक्ट यानी कि सेवा सीखने परियोजना में शामिल हो सकते हैं, जिसे कि आप लोगों को अनुभव हो सकता है कोई भी चीज़ सीखने के लिए। जैसे आप लोग सबसे पहले क्या कर सकते हैं कि कोई भी चीज़ आपको कैसे करनी है और उसको आप कैसे अप्लाई भी कर सकते हैं, क्या आप पर रिफ्लेक्ट पड़ेगा और आप लोग उसे कैसे कंसेप्चुअलाइज करेंगे। तो चलिए वो देख लेते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे डायग्राम भी देख सकते हैं, तो इस फिगर आउट में यहाँ पे है कि अगर आपने कोई भी चीज़, सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे कि कोई भी चीज़ पे आप अप्लाई करेंगे तो उसके लिए आपके लिए क्वेश्चन होगा कि what will I do more of, less of, start और stop for the next time. तो ये प्रोसेस आप लोगों का यहाँ पे इंटरचेंज हो रहा है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि आप कोई भी चीज़ कैसे अप्लाई करेंगे, उसको कैसे कितना ज़्यादातर करना है, किस चीज़ को कितना कम करना है, कोई चीज़ आप कब शुरू करते हैं या ख़त्म करते हैं अगली बारी के लिए, उसके बाद उस पर एक्ट करेंगे और उस पर जो आपने एक्ट लिया है उस पर उस पर क्या रिफ्लेक्ट पड़ा है। रिफ्लेक्ट का मतलब कि आखिरकार जो आपने, लाइक अगर आप किसी जॉब पे गए हैं, उस जॉब पे जाने के बाद सबसे पहले आप सोचेंगे कि आपको इंटरव्यू में किस तरीके से शो करना है। आप इंटरव्यू देकर वापस आ जाएंगे तो जो आपको अनुभव हुआ है कि आपसे किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्या क्वेश्चन था, और नेक्स्ट टाइम आप अगर आपको क्लियर नहीं हुआ तो किस तरीके से आप उसे शो करेंगे। और रिफ्लेक्शन आपका ये पड़ेगा कि आपने जो आखिरकार इंटरव्यू दिया था अब उसका रिजल्ट क्या होगा, यानी कि उस पर एक्शन किया हुआ है। और उसके बाद जब रिजल्ट आ जाएगा तो उसके बाद ना नेक्स्ट क्या स्टेप हो जाएगा, कंसेप्चुलाइज होगा कि आखिरकार इसका कंक्लूजन क्या निकलेगा, कि आखिर जो ये आपका रिजल्ट आया उसको कैसे इम्प्लाई किया गया है। तो ये आपका अनुभव के द्वारा जो कि आप लोग अपनी शिक्षा के दौरान सीखते हैं। Meaning and concept of experiential learning, अनुभवात्मक सीखने का अर्थ और उसके अब हम लोग अवधारणा के बारे में देखते हैं। Experiential learning is also known as E X L, यानी कि आपके अनुभवात्मक सीखने के ई एक्स एल के रूप से भी जाना जाता है। Is the process of learning through experience and is more specially defined learning through reflection on doing. यानी इसमें ये बोला गया है दोस्तों कि जो आपका अनुभव के माध्यम से सीखने की जो प्रक्रिया होती है उसके अधिक विशेष रूप से करने का प्रतिबिंब है, जो कि आपके माध्यम से सीखने के रूप में क्या किया जा सकता है, परिभाषित किया जा सकता है। Experiential learning का दोस्तों अगर आप लोगों को डेफिनेशन अगर वेरी शॉर्ट में पूछा जाएगा तो आप डायरेक्ट यहाँ पे लिख सकते हैं, जो मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया है कि learning through reflection on doing, ये आप लोग Experiential learning की शॉर्ट डेफिनेशन लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिखा है hands on hearing can be form of experiential learning but does not necessarily involve student reflecting on their product. यानी कि जो हाथ से सीखने की जो प्रक्रिया थी उसका जो आपका अनुभवात्मक सीखने का है वो एक रूप हो सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सारे के सारे बच्चे क्या कर सकते हैं उसमें इंक्लूड हो सकते हैं, सबके सब उसमें क्या होगा रिफ्लेक्ट शामिल है या फिर प्रतिबिंब शामिल हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे कुछ संबंधित हो सकता है, पहला है एक्शन लर्निंग, कोई बच्चे होंगे जो क्रिया अधिगम में होंगे। दूसरा एडवेंचर लर्निंग पे कुछ बच्चों को इस तरीके से अनुभव हो सकता है जब वो क्या कर सकता है, कोई भी एडवेंचर पे जाके कोई चीज़ सीख सकता है। तीसरा है फ्री चॉइस लर्निंग, जिसमें वो निःशुल्क विकल्प सीखना हो। कोऑपरेटिव यानी कि सहकारी शिक्षा। सर्विस लर्निंग होती है जिसमें वो सेवा के बारे में, और लास्ट आता है आपका सिचुएटेड यानी कि स्थिति के अकॉर्डिंग वो लर्निंग करते हैं। तो experimental learning is often used synonymously with the term experimental education, but while experiential education is a broader philosophy of education. यानी कि जो आपका अनुभवात्मक सीखने का जो उपयोग है, अक्सर क्या किया जाता है कि उसको प्रयोगात्मक शिक्षा यानी कि एक्सपेरिमेंटल एजुकेशन शब्द के रूप से भी किया जाता है, जबकि इसमें क्या होता है कि आपका Experiential learning की जो शिक्षा का है एक व्यापक दर्शन होता है, यानी कि एक फिलॉसफी होती है किसमें, शिक्षा में। अब कॉन्सेप्ट है आप लोगों का, जिसमें आप लोगों का अनुभवात्मक सीखने का जो मेन अवधारणा क्या क्या थी। First explored by John Dewey and Jean पियाजे, यानी कि इसमें आपको ये बोला गया है कि जो आपके अनुभवात्मक सीखने की जो अवधारणा थी उसके पहले जॉन डीवी और जीन पियाजे द्वारा अन्य लोगों के बीच में खोजा गया था, और इसका शिक्षा सिद्धांत का डेविड ए कोल्ब द्वारा लोकप्रिय क्या बनाया गया था, इसे लोकप्रिय बनाया गया था, जिन्होंने क्या किया था, रॉन फ्राई के साथ मिलकर अनुभवात्मक सीखने का सिद्धांत को विकसित किया था, जो इस विचार पर आधारित है कि सीखना एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे ज्ञान अनुभव के परिवर्तन के माध्यम से बनाया जाता है। यानी कि इसमें यह बोला गया है कि जो आपके Experiential learning की जो अवधारणा थी वो ये थी कि सबसे पहले आपके जॉन डीवी और जीन पियाजे ने सबसे पहले इसमें खोजा था, यानी कि सबसे पहले इसके बारे में सर्च किया था। उसके बाद आप लोगों के मोस्ट पॉपुलर जो कि आपके थ्योरिस्ट हैं डेविड ए कोल्ब और, और रॉन फ्राई। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने साथ मिलकर experiential learning यानी कि अनुभवात्मक सीखने का एक सिद्धांत को विकसित किया था। और उनका कहना ये था, उनके विचार ये थे कि जो लर्निंग है वो एक ऐसी प्रोसेस है यानी कि ऐसी प्रक्रिया है जिससे हम लोग अपने ज्ञान पे अनुभव करके और उसे क्या कर सकते हैं, परिवर्तन के माध्यम से बना सकते हैं। और it is based on four main element which operate in a continuous cycle during the learning experience. और इसी तरीके से आपके चार मुख्य तत्वों पर आधारित होते हैं जो कि सीखने के अनुभव के दौरान एक सतत चक्र माना जाता है, यानी कि आपका ये सीक्वेंस वाइज है, आप लोग इसी के अकॉर्डिंग याद कीजिएगा। सबसे पहला जो आपका आता है वो आता है कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस, यानी कि ठोस अनुभव होना चाहिए। दूसरा आता है आपका रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन, जो कि चिंताशील अवलोकन होगा। Third one is abstract conceptualisation, अमूर्त अवधारणा। और लास्ट आपका जो आता है वो आता है एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन, सक्रिय प्रयोग। तो दोस्तों आप लोग जो ये लर्निंग एक्सपीरियंस की साइकिल जो उस दौरान चल रही थी, तो आप लोग इसे सीक्वेंस वाइज याद रखिएगा। आप लोग इसे सी आर ए ए करके शॉर्ट फॉर्म भी रख सकते हैं, जिससे कि आपको याद रहेगा कि कौन से चार साइकिल थे, कॉन्क्रीट, रिफ्लेक्टिव, एब्स्ट्रैक्ट और एक्टिव। आप लोग इस तरीके से आपको इजीली याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है आप लोगों का एडवांटेजेस ऑफ Experiential learning, यानी कि आपके Experiential learning के सीखने के फ़ायदे क्या-क्या हैं ये आप लोगों को यहाँ पे बताया जाएगा। तो सबसे पहला आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा कि आपके यहाँ पे कोई पाँच पॉइंट शो किए गए हैं जिसमें आप लोगों को Experiential learning के फ़ायदे बताए गए हैं। तो पहला है ability to immediately apply knowledge, यानी तुरंत ज्ञान लागू करने की क्षमता होनी चाहिए। कोई भी एक्सपीरियंस यानी कि कोई भी आप अनुभव करें तो सबसे उसमें मेन चीज़ होती है कि जो भी आपने नॉलेज लिया है उसको आप लोग अप्लाई कर सकें, ऐसी नॉलेज आपको सीखने के फ़ायदे हो जाएंगे। दूसरा है access to real time coaching and feedback, real time coaching और फीडबैक तक पहुंचाना है। उसके बाद है promotion of team work and communication skill. इसके फ़ायदे सबसे ज़्यादा ये होंगे कि जो भी आप लोग टीम वर्क करेंगे या कम्युनिकेशन स्किल होगा, यानी कि संचार कौशल को बढ़ावा देना। Development of reflective practice habit, चिंताशील अभ्यास की आदतों का विकास। और लास्ट है आप लोगों का एकम्प्लिशमेंट आर ऑब्वियस, यानी कि उपलब्धियां क्या हैं आपकी स्पष्ट हैं। तो ये आपकी जितनी भी स्पष्ट इसलिए है कि आप लोग अगर अपने लाइफ में कोई भी एम लेके चल रहे हैं, किसी भी द्वारा से किसी भी चीज़ में आप लोग अपना अनुभव ले रहे हैं, तो वो जो जिस दौरान आप कोई भी एजुकेशन भी अगर आप लोग लर्न कर रहे हैं तो उस शिक्षा को जब आप प्रोवाइड करते हैं दोस्तों, तो उसके द्वारा जो आपका सीखा हुआ अनुभव है तो उसको आप लोग क्या कर सकते हैं कि आप लोग उसी के अकॉर्डिंग अपना एम में आगे भी बढ़ेंगे और आपको उसमें अचीवमेंट भी मिलेगी ही मिलेगी।
उसके बाद आपका टॉपिक आता है ऑब्जेक्टिव ऑफ Experiential learning. आपके उद्देश्य क्या थे? Experiential learning is design to engage student emotion as well as enhancing their knowledge and skill. यानी इसमें यह बोला गया है कि आपके अनुभवात्मक सीखने के लिए छात्रा की भावनाओं को शामिल करने के साथ-साथ उनके ज्ञान और कौशल को बढ़ाने के लिए भी क्या किया गया है, डिज़ाइन किया गया है। डिज़ाइन आप लोग ये बोल सकते हैं कि उनके लिए यहाँ पे एक्सप्रेस किया गया है कि अगर बच्चे क्या करें कि सिर्फ ना ही नॉलेज को बल्कि अपने स्किल को भी बढ़ाना चाहिए। आप लोग सिर्फ बुक की नॉलेज से लेकर ही अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ सकते दोस्तों। गांधी जी का मानना ऐसा था कि सिर्फ आप लोग किताब को पढ़ने से ही अपने नॉलेज को गेन नहीं कर सकते, बल्कि आपको बाकी ऐसी कोई एक्टिविटी करनी चाहिए जिससे कि आगे जाके आप खुद से भी कोई काम पर, यानी आप बोल सकते हैं स्किल, कौशल को भी बढ़ाना चाहिए जिससे कि आप लोगों को उस चीज़ के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज होगी। तो ये कुछ पॉइंट्स है दोस्तों आप लोगों के। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। एक्सपीरियंस लर्नर की आप लोगों की अभी नेक्स्ट वीडियो जो आएगी वो आपकी आएगी कोल्ब लर्निंग की आपकी जो साइकिल है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट वीडियो जैसे ही आएगी आप लोग बेल आइकन पे प्रेस करके रखिएगा उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतनी ही है, नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं। Thank you for watching.